क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व कह रहा है if speed position relation of a particle moving in straight line तो स्ट्रेट लाइन में एक पार्टिकल मूव कर रहा है, उसकी स्पीड का और पोजीशन का रिलेशन है v square equals to a minus b x square तो एक्सेलरेशन किसके proportional होगा ये अपन को निकाल के बताना है। तो सिंस एक्सेल अब यहाँ पे अपन को दिख रहा है ना acceleration is function of x जब जब एक्सेलरेशन एक्स का फ़ंक्शन होता है, क्योंकि वेलोसिटी भी एक्स का फ़ंक्शन है यहाँ पे तो एक्सेलरेशन भी कुछ एक्स का फ़ंक्शन होगा। मैंने आपको पहले ही बताया था तो एक्सेलरेशन यहाँ पे क्या है नॉन यूनिफॉर्म होगा, है ना? क्योंकि वेलोसिटी भी यहाँ पे नॉन यूनिफॉर्म है। तो एक्सेलरेशन जब जब नॉन यूनिफॉर्म होता है इक्वेशन ऑफ़ मोशन यूज़ नहीं करी जाती है। तीन इक्वेशन ऑफ़ मोशन है, वो यूज़ नहीं करते हैं। तो यूज़ क्या करेंगे अपन? यूज़ करेंगे अपन a equals to d v by d t या तो ये यूज़ करें, या यूज़ करेंगे ये वाली equation a equals to v d v by d x अब ये यूज़ नहीं करूँगा, क्योंकि वेलोसिटी एक्स का फ़ंक्शन है तो ए भी एक्स का ही फ़ंक्शन आएगा। तो इसलिए a equals to v d v by d x वाला इक्वेशन यूज़ करूँगा। V तो मेरे को यहाँ, ये स्क्वायर इधर चला जाएगा तो अंडर रूट आ जाएगा तो v की वैल्यू तो मेरे को मिल गई। A चाहिए तो v को dv by D x से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो v तो मेरे पास आ गया, ये स्क्वायर इधर चला जाएगा, अंडर रूट बन जाएगा। अब मुझे निकालना है dv by D x, यानी कि जो मेरा v है, ये मेरा v है, क्योंकि ये टू यहाँ चला जाएगा, अंडर रूट आ जाएगा, या फिर पावर वन बाई टू आ जाएगी। तो जो मेरा v है वो मैं यहाँ सब्सटीट्यूट करूँगा, और फिर मुझे v को x के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट भी करना पड़ेगा। तो v को x के रेस्पेक्ट में कैसे डिफ्रेंशिएट करेंगे, देखो अपन लिखेंगे dv by d x find करना है, तो v की जगह वैल्यू पुट कर देंगे अपन, ये a minus b x square की पावर वन बाई टू। अब इसका पूरे का डिफ्रेंशिएशन करना है तो ये एन एक्स की पावर एन माइनस वन लग जाएगा यहाँ पे, ठीक है ना। तो पावर कितनी है, पहले पूरे इसको एक फंक्शन कंसिडर करेंगे अपन, पावर कितनी है वन बाई टू, तो वन बाई टू आगे आ जाएगा, ठीक है, और फिर ये पूरा का पूरा एज इट इज आ जाएगा। अब इसके अंदर जो वेरिएबल्स हैं उनका डिफ्रेंशिएशन करना है अपन ने, तो ए का तो जीरो हो जाएगा, उसको अपन लिखेंगे ही नहीं। माइनस बी एक्स स्क्वायर का, माइनस बी एक्स स्क्वायर का डिफ्रेंशिएशन होगा माइनस टू बी एक्स, और वो मल्टीप्लाई हो जाएगा इसके साथ में। तो ये अपना टोटल डिफ्रेंशिएशन हुआ किसका, वी का, ठीक है। अब यहाँ पे अपन ये जो अपनी d v by d x की वैल्यू आई है ये यहाँ सब्सटीट्यूट कर देते हैं, वी की वैल्यू जो आई है अपने पास ये वी की वैल्यू यहाँ सब्सटीट्यूट कर देते हैं, तो एक्सेलरेशन हो जाएगा अपना ये पूरा वैल्यू सब्सटीट्यूट करने के बाद, ठीक है। ये वी हो गया और ये पूरा का पूरा d v by d x हो गया। अब यहाँ पे क्या कैंसिल हो रहा है देखो, इधर अपने पास पावर बन रही है a minus b x square की पावर है माइनस वन बाई टू, इधर पावर है वन बाई टू, क्योंकि अपन ने यहाँ पे फॉर्मूला लगाया था ना एन एक्स की पावर एन माइनस वन, तो पावर ये वन बाई टू है, वन एन माइनस वन, तो एन यहाँ पे आ जाएगा एन माइनस वन, यानी one by two minus one, तो minus one by two power होती है यहाँ पे, राइट। तो ये अपनी जो power minus one by two है, ये वन बाई टू है, ये कैंसिल होके वन बन जाएगा अपना, ये टू और ये टू कैंसिल हो जाएगा, ठीक है।
तो अपने पास जो एक्सेलरेशन आएगा वो किसके proportional आएगा, अपने पास सिर्फ यहाँ पे बी एक्स बचेगा, माइनस बी एक्स, टू और टू भी कैंसिल हो जाएंगे तो माइनस बी एक्स बचेगा, बी कांस्टेंट है तो एक्सेलरेशन जो होगा वो एक्स के proportional में आएगा और यही अपना आंसर आएगा।